Hello Friends, आज मैं आपके सामने LKG के English Worksheet लेकर आई हूँ, जो मैंने काफी Colorful Pen का यूज करके बनाई हैं, क्योंकि बच्चे जो हैं ऐसी Worksheet को इंटरस्ट के साथ करते हैं और सीखते भी हैं, ये मैंने 12 Worksheets बनाई हैं, I hope आपको ये पसंद आएं, तो आज की वीडियो शुरू कर सबसे पहले आता है, Match the pictures with their letters, इसमें क्या है, मैंने एक साइट पिक्चर बनाई हैं, दूसरी साइट उसके letters लिखती हैं, तो आप students को बच्चों को इस तरीके से letters को मतला match कराने के लिए दे सकते हैं, जैसे इसमें E है, elephant, E for elephant, E for egg, तो बच्चा एग पर match करेगा, और जैसे इसमें K, K for kite, तो बच्चा kite को सर्च करेगा, और फिर उसमें match करेगा, उसके बाद आता है, match the capital letters with small letters, जैसे एक side capital letters हैं, दूसी side small letters हैं, तो capital letters को identify करेगा, और small letters पर उसको match करतेगा, जैसे A for A, यहाँ पर A है, small a बना हुआ है, ऐसे ही, C, C हमारा small letter यह रहा, इस तरीके से भी आप करा सकते हैं activity, उसके बाद आता है, write the capital letter and small letters, जैसे इसमें क्या है, जैसे आप इसमें बच्चों को अगर अच्छे से learn है, alphabets, तो आप उसको डैश पना कर भी दे सकते हैं, वो पूरा capital letter और small letter दोनों एक साथ लिखेगा, otherwise अगर बच्चे को थोड़ा सा, मतलब भूल गया है, जैसे बच्चे स्टार्टिंग में जल्दी से याद नहीं रख पाते हैं, तो आप उनको tracing के लिए भी दे सकते हैं, जैसे यहाँ पर मैंने trace के लिए बनाया हुआ है, तो यहाँ पर बच्चा trace करेगा, उसके बाद आता है, what comes after and what comes before, तो सबसे पहले what comes after, for example, जैसे यहाँ पर L बनाया है, तो L के बाद क्या आता है, वहाँ पर आप उसको बताईए कि किस तरीके सामें लिखना है, L के बाद M आता है, और उसके बाद ऐसे ही what comes before में B से पहले क्या आता है, तो वहाँ पच्चों को दीए, तो आप सबस्चा जों है वो अराम से इस छीच को कर पाएगा, उसके होता है, हमने पहले मैंने क्या किया है, इसमें हाँ पर पहले capital B बनाया हुआ है, तो बच्चों को पहले बताईए कि आपको B को आपको सेम रखना है, और इसके अलावा जो भी ladder होगा, उसको आप सर्कल करेंगे, जैसे B हमारा यहाँ पर पहले starting में B है, उसके बाद हमारा C है, तो बच्चा क्या करेंगा, C को सर्कल करेंगा, तो ऐसे ही इस लाइन में सर्च करते करते, जहां पर उसको और बन दिखाई देगा, जैसे यह के है, तो के, सा यहाँ पर के लिखा है, यह small k लिखा, यह आर लिखा है, तो जैसे small k है और यह capital R है, तो इन दोनों में भी बच्चा बहुत साथ होता है तो आप इस तरह की activity देंगे तो उसकी जो confusion है वो थोड़ी खतम हो सकते हैं जैसे यहां पर capital R odd बन हो गया, यह small r odd बन हो गया, फिर यहां पर capital R odd बन है, और बाकी के यहां पर capital K, capital K, small k, तो यह activity से भी बच्चा जो है, letters को identify करता है कि कौन सा letter क्या है, उसकी जो pronunciation है, वो क्या है, के को वो आर ना बोले, आर को वो के ना बोले, इस तरीके से, next activity है, circle the correct word, इसमें क्या है, circle the correct word में, जैसे कई बारे आपने देखा भी होगा, बच्चा क्या करता है, small, जैसे capital letters, जब लिखना start करता है, तो कई बारे वो, फुल्टे letters भी लिख देता है, तो उस condition में हम क्या करेंगे, उसको दो letters इस तरीके से बना कर देंगे, तो उसमें हमने पहले ही बता दिया कि यह correct word है, तो correct word कौन सा है, वो उसको identify करेंगा, और उसको circle करेंगा, जैसे यहाँ पर यह C, C को circle करेंगा, सेम ऐसे ही यहाँ पर, जैसे जाद देता, P को बच्चे उल्टा बना देते हैं, तो वो correct word को, correct letter को circle करेंगा, उसके बाद इसी activity को आगे एक और मैंने इसमें लिखा है, जैसे B और D, यह बिल्कुल special letters होते हैं, जिनको mostly बच्चे गलत लिखते हैं, तो हम इसमें क्या करेंगे, कि यहाँ पर मैंने क्या करा है, B, D, B, D, यह सारे मैंने एक line में लिख दिया हैं, तो बच्चे को पहले बताएंगे कि यहाँ पर सिर्फ हमें B पर ही circle करना है, तो B पर वो circle करेगा, ढूल ढूल कर, क्योंकि B को जालतर उल्टा D बनाते हैं बच्चे, और D को बनाते हैं, तो इसलिए हमें हम क्या करेंगे, इसमें सिर्फ पहले B, B पर ही circle करवाएंगे, तो उसको यह चीज भी थोड़ी identify होगी, उसके बाद ऐसे ही यहाँ पर मैंने D के लिखा है, तो उसको यहाँ पर next उसमें, आप चाहे एक दिन में दीजिए या next यह आप उसको पहले एक दि इसमें B का कराईएं, उसके बाद D का कराईएं, आप ऐसे भी कर सकते हैं, तो हम यहाँ पर फिर उसको D का जब देंगे, तो वो बच्चा सिर्फ D पर circle करे ला, तो यह activity बहुत जाता important होती है, अगर बच्चे को B और D में difference सिखाना है, तो यह activity बहुत useful होती है, next आता है इ the missing letters, तो यह भी students काफी अच्छे से करते हैं, बच्चे, जैसे Q, R, Q के बाद क्या आएगा यहाँ पर, R, उसके बाद S, K, L, M, तो इस तरीके से भी हम बच्चों को यह activity करा सकते हैं, next आता है इसमें circle the wobbles, बच्चे शुरू शुरू में बहुत जादा confused होते हैं, तो हम क्या करेंगे हाँ पर, पहले आप A, E, I, O, U में से कोई से भी छाट का रहाँ पर लिख दीजिए, तो जैसे मैंने हाँ पर O का एक्जामपल लिया है पहले, तो बच्चे क्या करेंगा, सिर्फ O पर ही circle लगाएगा, circle the wobbles O, only, then ऐसे ही I का मैंने बनाया है, तो सिर्फ वो आई पर ही circle करेगा, तो इस तरीके से wobbles को identify करता है कि कौन से हमारे wobbles होते हैं, मैंने यहाँ पर O और I का यूज़ किया है, आप पांचों wobbles को भी यूज़ कर सकते हैं, नेक्स्ट एक्टिविटी जो है, वो इसी से related है, circle the A, E, I, O, U, वोवल्स, इसमें मैंने पांचों wobbles को यूज़ किया है, जैसे यहाँ पर वो क्या करेगा, कि A, E, I, O, U, जितने भी वोवल्स हैं, उन साथ पर circle करेगा, जैसे यहाँ पर A, E, O, I, U, एकर दो बार आ रहा हैं, तो इसको वो दो बार circle करेगा, नेक्स्ट एक्टिविटी आती है, circle the consonants, वैसे आप इसको एक ही दिन में ना कराएं, पहले एक दिन आप दो दिन दिन तक आप वोवल्स को ही करवाते रहें, उसके बाद आप consonants करें, consonants में जितने भी वोवल्स को छोड़के, जो भी letters होते हैं, वो consonants होते हैं हमारे, तो इसमें आप consonants को खरा सकते हैं circle, तो बच्चों को ये consonants वाले circle करेगा वो, और वो हासा में से identify भी कर पाएगा, कि कौन से हमारे वोवल्स होते हैं, और कौन से हमारे consonants होते हैं, तो ये activity जो होती है, वोवल्स की और कंसोनेंट्स की ये बच्चे को बहुत आसानी से समझ में भी आती हैं, और बच्चे को easy भी लगती हैं उसके बाद आता है, write the vowels and consonants into trees, यहाँ पर मैंने क्या किया है, एक big tree बनाया है पहले, जिसमें मैंने mix vowels और कंसोनेंट्स दोनों ले दिया है, उसके बाद मैंने नीचे यहाँ पर vowels के लिए एक small tree बनाया है और एक मैंने consonant के लिए small tree बनाया है, तो इससे क्या होगा कि बच्चा इसमें पहले vowels search करेगा, वोवल्स जो search करेगा तो वो इस वाले tree में लिखेगा और उसके बाद consonants जो है वो इसमें search करेगा, तो जैसे यहाँ पर हमारा a, e, i, o, u यह लिखतेगा और उसके बाद यहाँ पर जैसे उसमें लिखेवे consonant l, m, b, p इस तरीके से भी आप activity करा सकते हैं, जिससे की बच्चे को और भी अच्छे से वावल्स और consonants में difference भी पता चले और वो अच्छे से सीख भी पाए इसमें मैंने polythine का यूज किया है, मैंने क्या किया है, शीट को, वरकशीट को मैंने polythine में रख लिया है, जिससे की हम इस वरकशीट को दुबारा से भी यूज कर सकते हैं, जैसे बार बार आपको पिक्चर्स ना बनानी पड़ें, तो हम ऐसे भी इसको कर सकते हैं और पूरे साल इसकी प्रैक्टिस करा सकते हैं सकते हैं झाल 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 आई होप आपको ये वर्कशीट बहुत पसंद आई हूँ क्योंकि मैंने बहुत महनत से बनाई है और ये बच्चों के लिए बहुत ही जादा यूजफूल है और अगर आप इसकी एक्टिविटीज को अपने घर में बच्चों को कराएंगे तो बहुत ही जादा फायदे मंद होगी क्योंकि बच्चे जो है वो कलरफुल पैन का यूजफ करके बहुत अच्छे से उनको करने की कोशिश करते हैं और काफी इंटरस्ट भी लेते हैं तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को शियर करें और लाइ करें